दोस्तों नमसकार स्वागत है मौर्या जी दूजानल में दोस्तों एक बाराम फिर पज़ते तुम्हें हैं आप लोगोंसे नहीं जानखाए ले करके दोस्तों दोस्तों जड़ा से जदा लोगों ने बार बार यही पुझा है कि हम ने जो फारम फिलप किया है 5,500, 2,000, 3,000 मlor 5,000 से नीची वाले का जब बार-बार लोग यही कहते हैं चैनल पर भी बता आयाता है कि पैसा चलू हो गया और सेवी के जो पोड़ल है उसपर भी बता आयाता है पैसा देना स्टरॉट हो गया और इतने लोगों को पैसा हम दे चुके जब से भी इस बात को कहती है तब हमने अपने चैनल पर देखा कि लोग बार-बार यही पूछ रहे हैं और बता भी रहे हैं कि हमने 5000 का जो आवेदन कहता सही फारम मरा था फिर भी पैसा हमारा नहीं आया इसी पर बात करेंगे दोस्तों इससे पहले हम चाहेंगे दोस्तों ज बेलन को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन घंटी को दवा दें तार कि उन्हें लेटेश नूच मिलती रहे सबसे पहले दोस्तों जो पहले से सब्सक्राइब कि हमारे सब्सक्राइबर वाई हैं उनको बहुत बहुत धन्वाद दोस्तों आज आते हैं दोस्तो अपने नूज पर दोस्तों बहुत से लोगों ने बताया हमने फारम आच्छी तरीके से फिलब करवाया है किसी प्रकार की गलती नहीं किये जैसा उसमें बताया गया था फारम भरने के लिए उसी प्रकार फारम भरा था कोई गलती नहीं किये थी हमारे इस्पष्ट बांडर जो बांड के कापी थी उसको इसपेश्ट बढ़िया आच्छी तरीके से डाउनलोड किया था और सारे अच्छर उसमें दिख रहे थे दोस्तों और जो रसीदे थी हमने अच्छी तरह से अपलोड किया है किसी प्रकार कि उसमें गलती नहीं की बताय हुए नियम का फालो किया ठाई अच्छी तरीके से भार्म फ्लाप किया फिर्भी हमारा पैसा नहीं आया ऐसा लोगों ने बताया फिर भी से भी ये बता रही है यहां मलब की यह कहकर हाज ड़क रही है कि हमने इतनी लोगों को पैसा दे दिया अब जो बचे हैं 5000 से नीचे वाले वही लोग बचे हैं जिनके में तुरूटियां है तो दोस्तों सवाल यह उड़ता है कि सारी के सारे भरम 5000 से नीचे वाले गलत हो गए सभी फारम गलत हो गए संका उड़ती है दोस्तों ऐसा नहीं हुआ होगा सारे फारम गलत नहीं हुए हैं जान बूझ कर सेवी पैसा नहीं दे रही है जैसा कि हम खुद चैनल चलाते हैं और हमने भी फारम फिलब किये थे बहुत सारे फारम फिलब करवाये और किये भी और उसमें से बहुत ही कम लोगों के पैसे आये हैं सच में सचाय के साथ बता रहा हूं उसमें बहुत ही कम लोगों के पैसे आये हैं जो अपने हाथ से किया है बहुत अच्छी तरीके से सही सही फारम किया है किसी परकाय गलती नहीं की है दोस्तों हाँ सही में बहुत ही कम लोगों के पैसे आये हैं और शेवी पै दोस्तों अगर इसे सही से काम करना होता तो हम तो रिक्ष्ट बार-बार अपने चैनल पर करते हैं और सेवी वाले से कहना भी चाते हैं कि ये सेवी वाले आप लोग जो सेवी के अधिकारी अगर हमारा वीडियो देखें तो हम उनसे बार-बार रिक्ष्ट करते हैं कि वो जो कि सारी रसीदों के मांग करते हैं पहला नंबर तो रसीदे ना मांगें केवल मांगें और यहें आधार कार्ड मांगें ना करके जो है कि अधार कार्ड मांगें इसبرकार और करके के मांग लें और सारी लोगों को पैसा दे दे लेकिन से भी धडलले से वेमानी पर उतार आई है यह जो है कि पैसा नहीं देना चाहती इसनाते सारे आपन लगा रहे है और बारीकी से कागजों को वेरिफिकेशन में लगी हुई है और ज़रा सा मिश्टेक होने पर पैसा नहीं दे अगर इसी प्रकार दोस्तों इसे प्रकार PSL को पैसा देना होता जिस प्रकार से से भी दे रही है अगर इसी प्रकार से PSL को देना होता तो ये 2014-15 में ही दे चुकी होती जिस प्रकार से से भी दे रही है इस प्रकार से PSL को अगर देना होता तो बहुत पहले पैसा दे चुकी होती ये जो साथ हजार करोड का मामला जो फंस रहा है ये मुश्कल से एक हजार ही करोड में निप्टा देती तो दोस्तों बात हम ये कहना चाहते हैं कि अगर ये बेमानी करेगी तो ये कम बहुत कम ही पैसे में लोगों को निप्टारा कर देगी और ये कहकर हाज लग देगी कि हमने सभी लोगों को जो लीगल लोग थे जो जिसके नाम सही पाएगे जिसके मुलब की सब कागजाद मुहिया कराए सेवी को और अच्छी तरीके से परमारित वेरिफिकेशन हो चुका है और सही पाएगे हम लोगों को पैसा दे दिया और बाँंखी वो लोग है जिनका पैसे में पैसा जमा ही नहीं है वो आपन सही कागण नहीं दे पाएग इसलिए हमने उनको पैसा नहीं दिया ऐसा कहेगी दोस्तों इसलिए दोस्तों बाद ये उठना चाहिए जाए संसद की माद्धम से जाए किसी भी तरीके से हमारा पैसा पूरा मिलना चाहिए इस नाते मिलना चाहिए अगर हमारा पैसा पैसे के देने के लिए हमारे डाकॉमेंट को इस तरह वेरिफिकेशन किया जा दिया उल्टा सिधा फोटो लगा दिया और उल्टा सिधा हमलब सब काम उल्टा सिधा हुआ है दोस्तों पैसा लेते समय प्येसल जब पैसा लेती थी अगर उनके पास एजेंडी के पास फोटो भी नहीं था तब प्येसल पैसा ले लेती थी नाम गलत होता था तब ही वो पैसा ले लेती थी आईडी में नाम कुछ दूसरा है और फारम जमा करते हैं जब पैसल में हमने पैसा जमा करवाया तब की बात करते हैं दोस्तों कुछ गलत है तब ही पैसल पैसा ले लेती थी इस बात का मुद्दा की नहीं उठाया था संसत मे कि पेस्यल गलत तरीके से पैसा वसूल करती तो देते समय इतनी बारी किसे जाच चोगी तो किसी को पैसा मिली ही नहीं पाएगा तो दोस्तों हम जाते हैं कि जब भी कोई मुद्दा किसी भी तरीके से उठे तब ये उठना चाहिए बहुत बारी किस के साथ उठना चाहिए कि हम लोगों का पैसा गलत तरीके से गलत फारम फिलब करके सारे पैसे गलत नाम से गलत मतलब की एड्रस प्रूब से जमा होते रहे हैं तो में और जब देने की बारी आई इतनी बारी किसी जाँच होगी तो किसी को पैसा मिल नहीं पाएगा इसलिए जरूरत है दोश्तों कि जो फारम फिलब गए गये हैं इतनी बारी किसी जाँच नह और इतने डाकुमेंट ना मांगे जाएं इतने रसीदे ना मांगी जाएं और केवल बांड से और ड्राइविंग लेसंस और फैंड कार्ड और आफशनल करके आधार कार्ड इसी परकार करके कागज मांगे जब दुबारा पॉर्टल खुले तो इसी परकार कागज मांगे हमा हमारा यही रूक्वेस्ट है सेवी से दोस्तों चैनल के माध्यम से और लोगों का भी कहना है दोस्तों अगर ऐसा हो जायत कितना अच्छा रहेगा दोस्तों दोस्तों हम बार-बार ही अपील करते हैं उन लोगों से जो प्रोटेस्ट करते हैं जो पेसल का मुद्दा लेकर है और साइब निक करें प्रतेग अप्लिकेशन जिनके पास बांड है उसका जो है कि पादर्सता दिखाए अपने साइट पर कि प्रतेग अप्लिकेशन प्रते बांड जो लोगों के पास जमा है सभी बांड का ओपनियन करें कि हाँ इस अप्लिकेशन का इतना पैसा है सेवी के पास इस अप्लिकेशन का इतना पैसा सेवी के पास है तो इस प्रकार करना चाहिए लोगों के पास कितनी रसीदे हैं कितनी नहीं है इस बात को गौर क्यों कर रहे हैं क्या सेवी के पास डाटा नहीं है अगर वो सही तरीके प्रब्रों करके देंगे तभी हम पैसा देंगे अनिता हम पैसा नहीं देंगे दोस्तों इस प्रकार से बेमानी करेगी अगर वो बार बार कहे रहे हैं लोगों ने गलत फारम फिलब किया इसलिए हम पैसानी देतें, दोस्तो हम एक request करना चाहते हैं, सरकार से भी request करना चाहते हैं, से भी से लोडा committee से, सभी लोगों से हम request करना चाहते हैं, कि जब भी फारंफिलप करने की बारी आए, तो portal पर करवाए, तो कुछ आईसे लोगों को जो इस्पाइट हो नेट चलाने में कंप्यूटर चलाने में इस्पाइट हो ऐसे लोग जो गलतियां ना करें ऐसे चुनंदा लोगों को या तो तयार करके जगा-जगा-गाउं आप सब्सक्राइब करता हूं आप सभी का इस नए वीडियो के साथ में तो आज की वीडियो में हम लोग बत हैं हम देखेंगे कि पीएसल का पैसा जो आना सुरू हो गया बहुत से दोस्तों मिल चुका है तो यह खुशकरी में आप इस लगों के साथ बाठते हुआ हुआ हैं कि पेसल में को का भॉक्तान आना सुरू हो गया है जी हाँ दोस्तों पेसल में को का भॉक्तान आना सुरू हो गया मेसकों का भुगतान आना शुरा हो गया जल्द से जल्द इन इसकों को मालूम की पिजल आप लोगों तो उन इसकों का भुगतान आना शुरूग है तो वह सभी लोग को अनोने करते concept करते समय जो नंबर उन उन्हें दिया है वह पुछि नंबर को आपन सेवी की तरफ से तो उसमें आपको दिखाया होगा कि हाँ आपके अकाउंट में पैसा ट्रांसफर कर दिया गया है आप लोग बैंक में जा करके आप अपना अकाउंट चेक कर सकते हैं जी हां दोस्तों तो यह खुसकपरी मैं आप लोगों को दे रहा हूं तो यह है उन सभी निवेशकों को जिन निवेशकों ने को अभी मालूम नहीं कि पैसा आना सुरू हो गया है जी हैं दोस्तों तो मैं आप लोगों यह भी बता दूं कि जिन को नहीं मालूम है तो अपना जाकर चेक करेंगे अब यह बात यहां पार रहे है कि कितने रकम वालों का पेमेंट आ रहा है जी हां दोस्तों अभी यहां पर दोसी बात है कि मैं आप लोगों यहां पर बता दूं कि उन निवेशकों जिन निवेशकों का 5000 से कम है या भ उन सभी लोगों का पैसा हिर्फंट कर रही है तो यहां पर देखने को मिला है कि बहुत से दोस्तों का पैसा कट के आ है यहां पर कौन बरती समय हुई थी तो इन सभी और से आप लोगों का पैसा कम आ रहा है जै दोस्तों मैं आप लोगों फोरा यहां पर हिंट दे रहा हूं किक्किन कारलों से सभी निवेशन किया फिर ज़्यादा तर्म मैंने जिन दोस्तों का अवेधन किया था या फिर मैंने अपना परस्णल किया था या अपने घर के ज़ों किये थी उन पर मैं जो डेटावेस उसके एकर्डिंग में बता रहा हूँ क्योंकि हमारे ने लगबख 20 से ज्यादा मैंने अभीधन खुद किये था तो 20 च्यादा जो आपेजन किया था उन में से अभी सानच लोगो का आया पांच शाल लोगों का आया है जिन में से बहुत से लोगों का यह यानिकी पंच जार था या फिर तीन जाद जो इसी के आसपास कुछ था तो उनका लगबग जैसे एक लोग का था 4080 एक आसपास था तो उनका आया था 3200 रुपे जी हां दोस्तों उनका 3200 रुपे पेमेंट आया है तो वहां पर हमेंने घर्श किया है कि हमने जो आवेदन किया था वहां पर कुछ उनकी रशीदे फटी हुई थी या फिर कहीं-कहीं समयने काहा क्या लिखा है तो उसी के हिसाब से उनने उन रसीदे को भी वान कैंसल कर दिया था तो क्या आपके पास भी ऐसी कुछ रसीदे थी जिनको पर ऐसा कोई प्राबलम है तो दोस्तों अगर आप भी के पास भी अगर ऐसा कुछ हो सकता है तो दोस्तों घबराइए नहीं कि आपका पैसा कम आया तो दोस्तों यह हो सकता है आपको बाद में दिया जा सकते हैं तो दोस्तों जिन दोस्तों के पास यह समय से आई है कि उन्होंने उनका 5000 है और उनका 2000 तिन आया है तो दोस्तों लोग कमेंट करके मुझे भी बताईएगा कि कितने निवेशत आइसे हैं जिनका पैसा पूरा जमा होते विए उनको कम पैसा मिल रहा है और उनके पास पूरी रसीध होते हुए उनको पैसा कम मिल रहा है। कि दोस्तों कि आप लोगों से यही जानके चाहता हूं तो दोस्तों यह वीडियो अप लोगों कैसे लगी में जरूरे से नहीं के लेकर के दोस्तों आज हम PSL के मुद्दे पर बात करेंगे दोस्तों बहुत बारीकी से याज सिस्टम कैसा काम कर रहा भारत का और कैसे लोग है कैसे लोग सोचते है क्या विचार है कैसे चल रहा है इस पर बात करेंगे दोस्तों पैसा देने की बात जो होती है और किस तरीके स होती है किसी मुद्दों को लेकर बात किया जा रहा है आइसके सिटम में पैसे को ले करके अर्थात निवेश्कों के पैसे को ले करके क्या क्या बाते हो रही है उस पर हम बात करेंगे दोस्तों दरहसाल बात पेंसल के मुद्दा सही सवालों से को सो दूर है इस पर बात होगी दोस्तों इससे पहले हम चाहेंगे दोस्तों जो पहले बार इस चैनल पर देख रहे हैं हमसे रिक्वेश्ट चैनल को सब्सक्राब करने और साथ में बिल आइकन घंटी को दबा दे ताकि उन्हें लेटर ने मिलते रह जो सब्सक्राइब कियो हैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आते हैं अपने सवालों में दोस्तों पेसल का मुद्दा सवालों से को सो दूर हैं दोस्तों दरसलम बात ये करना चाहते हैं बात जहां पर ये हो रही है कि हमारा मुद्दा बार बार अब जो है संसु दो सब्धूरा उठाया जा रहा है दोस्तों बात हो रही है लेकिन अब शरूरी इस बात की है कि हमारा मुद्दा इस बात पर विश्यश गौर के साथ होना चाहिए कि पेशेश पेशेल का जो मेचोर्टी शेवी कर रही है वो तरीका बहुत अच्छा नहीं है बहुत लटा तरीका है जितनी इसकी निंदा हो सकती है उतना ही कम है दरसल बात यह है जो में बात है जो दिक्कते आ रहे हैं लोगों में बहुत अच्छी तरीके से आ रहे हैं और जो लोगों के अंदर भैव्यापत है कि हमने इतना पैसा निवेश किया है और वाज रिटेंड में इतना मि दढ़ाटा आया है कि इतने समय का डाटा ऐा थे कि अ किया सारह डाटा सेभी के पास है या नहीं है इसका शी जवुद दे सिंप अपरतेरीक ब्यक्त की पास जो बांड़ रखे हुए है क्या उनके इस सवाल है या नहीं है इस सवाल Day date ऊछिबिंदय के पार हाँ और सेवी के पास जो धन है उसे मैचिंग क्यों नहीं हो पा रहा है क्यों उतना पैसा वापस नहीं कि क्यों रसीदे मांग रही है रसीदे धूमिल हो गई है फट गई है गल गई है सेवी को किस प्रकार यकिन दिलाए कि इतना हमारे पास पैसा मनलब इतनी रसीदे है और जमा है इसका पैसा किस प्रकार निवेशक यकिन दिलाए इस बात को कोई आकर बता सकता है यह सवाल क्यों नहीं उठाया था संसत में दोस्तों बहुत बड़ी बात है जो बहुत बड़ी भेमानी के साथ से भी उतारू हुई है और सरकार की यह संस्ता और यकदम से लूटने पर उ सेवी के पार रिकार्ट नहीं है कब तक कितना रिकार्ट है सेवी क्यों नहीं बताती है सेवी को बताना चाहिए लोड़ा कमीट्री को इसका स्पैस्टी करन देना चाहिए क्यों नहीं दे रही है यह आहम सवाल उठता है दोस्तों अगर ऐसा नहीं होगा तो चंद लोगों को पैसा दे कर ये बता देगी जैसा कि वे बता रही है दोस्तों ऐसा हम आगे हम बता देते हैं सेवी ने क्या कहा दोस्तों सेवी इस प्रकार के सवाल क्यों ही उठाती है निमेशकों का पैसा लोटा गया सेवी कह रही है इसनों तीन दिसंबर को जो निज में निकाया दोस्त और रियल इस्टेट कारोबार के नाम पर लोगों से धन उटाया है दोस्तों इस प्रकार से यह बता रहे हैं हमने इतना पैसा वापस कर दिया का यह बात सही है दोस्तों दोस्तों इस प्रकार से यह पैसा देनी की बात कर रही है लोगों के पात बहुत से रशीदे रखे उनके आविदन करने में गलती हुई है और कागच सम्मिट कराने में गलती हुई है इस प्रकाश से इनका पैसा नहीं दिया जाएगा हम पूछते हैं दोस्तों कोई भी ऐसी संस्ता बता दो जहाँ पे साई रसी दे मांगी जा रहा हूं केवल बांड मांग कर ही और लीगल पूछा जाए क्या डिवेसक पैसा जबा नहीं किया है कि इस प्रश्टी करन्ड दे और जो समाद आता है और जो चैनल वाले यह क्यों नहीं उठा बात कर रहे हैं ऐसी बाते क्यों नहीं पूछी जा रही है पैसा वापस किया जा रहा हम अपना हाथ हिला देते हैं दोस्तों इस प्रकार से तो काम नहीं चलेगा ऐसा है तो सारी जनता लुट जाएगी और लुट रही है इस पर एक्सल लेनिंग की बहुत जरूरत है दोस्तों यह बात संसत में सब जखा उटना चाहिए कि से भी जो पैसा रिटन कर रही है बहुत गलत तरीके से कर रही है इस प्रका से होगा तो दोस्तों लोगतंतर कहां रहेगा यह तो मनमानी होताना साही की निसानी है दोस्तों सरकार की यह संस्था बराबर आच्छे तरीके से अपराद कर रही है लोगों के गुनागार है दोस्तों इस पर से लोगों का विश्वास हड रहा है दोस्तों आपका कहना है क कमेंट के माध्यम से बताएं दोस्तों धन्वाद